दोस्तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शियर करें और चैनल को सस्क्राइब करना ना पूरें सभी वीडियोस को देखने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके दोस्तो आज मैं आप सब के लिए एक बहुत ही मैत्वपून टॉपिक लेके आई हूँ पाइल्स यानि बावासीर को हमेशा हमेशा के लिए खत्म करने का सबसे असरदार घरेलू उपाई आईए जानते हैं इसके बारे में अगर आप पाइल्स बावासीर और हैमरोइट की बिमारी से परिशान हैं तो सबसे पहले तो आपके लिए ये जानना बहुत ही जरूरी है कि ये बिमारी रात और रात या एक दिन या एक हपते में ठीक हो जाने वाली बिमारीयों में से नहीं है क्योंकि पाइल्स एक ऐसी बिमारी है जो समय के साथ साथ होती है और समय के साथ साथ ही बढ़ती जाती है और इसलिए इसका हिलाज भी समय के साथ साथ ही होता है और इसे पूरी तरह ठीक करने के लिए कुछ परहेज और सावधानिया बरतने के साथ साथ एक से अधिक उपा करने की बीज़रूरी होती है यह एक ऐसी प्राबलम है जो की किसी भी उमर के इंसान को हो सकती है जिन लोगों को अक्सर कप्ज या पेट खराब होने की समश्य होती है ऐसे लोगों को पाइल सोने की बहुत जादा चांसेस होते हैं साथ ये विमारी ज्यादातर महिलाओं को प्रेग्रेंसी की दौरान भी हो जाती है इसके लावा जिन लोगों को लगातार हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम होती है उन्हें भी पाइल सोने का खत्रा रहता है अगर आपके परिवार में पहले किसी को इस तो आपको भी ये प्रॉब्लम होने के बहुत सारे चांसेस हो सकते हैं इसलिए ऐसी स्तिती होने पर खान भान में सावधानी बरतना बहुत ही अनिवार्य है क्योंकि ये बीमारी हमारी प्राइविट पार्ट और गुपतांग से सम्मंदित होती है इसलिए शुरुवात में अक्सर लोग इसे दूसरों से छिपाते है और अपने आसपास के लोगों के साथ शेयर करने में भी कत्राते हैं लेकिन ये बिमारी हमारे पेट से शुरू होती है और जितने भी बिमारी हमारे पेट से सम्मंदित होती है उन्हें शुरुआत में तो बहुत ही आसानी से ठीक किया जाता है लेकिन अधिक समय हो जाने के ब ध्यान देना बहुत ही जरूरी होता है आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी बावसी पाइल्स या हैमोराइट्स को दूर करने के लिए जड़ से के लिए दूर हो जाएगा इसके साथ हम यह भी जानेंगे कि इस समस्या में तुरंत रहत पाने और इसे वापस आने से रोकने के लिए किस तरह की चीजें हमें ज्यादा खानी चाहिए और कौन-कौन सी साउधानिया भी बरतने चाहिए चलिए बाब करते हैं पहले नुसके की पायक्स की बिमारी को बाहरी रूप से तेजी से ठीक करने के लिए जात्यादी तेल बहुत ही फायदेमंद होता है जात्यादी तेल मुलेठी, हरण और शहद, हल्दी जैसी 20 प्राचीन आयुर्वेदिक जड़ी बूठियों से मिलकर बना होता है जो की पूरी तरह प्राकिर्थिक होता है और इसका इस्तमाल घाओं को भरने तथा त्वचा से सम्मंदित कई तरह के रोगों को ठीक करने के लिए किया जाता है इसकी सबसे खास बात ये है कि इसका असर पायल्स के मसों पर बहुत तेजी से होता है और साथ ही एक बाट ठीक हो जाने पर ये उस जगह का इंफेक्शन को भी पूरी तरह ठीक कर देता है जिससे की ये प्राब्लम दोबारा नहीं आती इसका इस्तमाल करने के लिए रूई या कॉटन का एक टुपड़ी को जात्यादी तेल से अच्छी तरह भीगो ले अब इस भीगोए हुए कॉटन बॉल को अपने एनेस को यानि की गुदाद वाहर पर लगा कर हलके हातों से अंदर की तरफ दबाए ऐसा करने से कॉटन में मौजूद तेल निकल कर अंदर रेक्टम की और जाएगा और वहाँ पर मौजूद इफेक्टेट एरिया को तेजी से हील करेगा इसमें एक बार में हमें 2-3 ml से जादा तेल का इस्तमाल नहीं करना है अगर आपको जादा अंदर की तरह मस्य है तो आप कोशिश करें कि ये तेल जादा से जादा अंदर की और जाए इसका इस्तमाल एक दिन में 3-4 बार या दिन भर में जितनी बार भी आप सोचा ले जाते हैं तब हर बार फ्रेश होने से पहले और फ्रेश हो जाने की बाद इस तेल का इस्तमाल करें और साथ ही रात में सोने से पहले भी इस तेल का इस्तमाल जरूर करें इसे रात में लगाने से उस तेल में भिगोए हुए कौटन को रात भर के लिए उस जगा पर ही लगा रहने दे ऐसा करने से इसका असर दो गुने जादा रफतार से होता है पायल्स या बावासीर की विमारी में जात्यादी तेल का इस्तमाल आयूरवेद में पुराने समय से किया जाता आ रहा है एक हपते तक इसका इस्तमाल करते रहने से आपको बहुत ही अच्छा फल महसूस होगा लेकिन अच्छे परिनाम के लिए इसके साथ कुछ और घरेलो नुस्कों का भी इस्तमाल किरा जाना चाहिए इसके लिए अगला जो नुस्का है उसे बनाने के लिए हमें जरुत होगी जामुन के बीज, आम के बीज और जीरा पाउडर की इसमें हम आम के बीज का स्तमाल कर रहे हैं आम का बीज, खुनी बवासेर में बहुत ही ज़्यादा फाइदेमंद होता है जिन लोगों को भी पायल्स की विमारी की परिशानी से काफी दिन हो गया है और अफसर खुन आने की प्राबलम बनी रहती है तो ऐसे सिमें आम के बीज बहुत अधिक लाबकारी होते है इसे बनाने के लिए सबसे पहले आम और जामुन के बीजों को अच्छी तरह सुखा ले और इनका पाउडर बना ले आम के बीज का पौडर बनाने के लिए सूखने के बाद इसके अंदर वाले हिस्से का है इस्तमाल करें इसके बाद 50 ग्राम जामुन की बीज में 25-30 ग्राम आम की बीज का पौडर और 25 ग्राम भुने हुए जीरे का पौडर सारे चीजों को अच्छी तरह मिक्स कर ले इस तरह से आपका ये नुसका तयार हो गया इस तयार पौडर का सेवन रोजाना सुबर एक चमच खाना खाने के बाद बहुत हलके यानि गुनगुने पानी के साथ मिला कर करें इसमें मौझूद जामुन के बीच हमारे पेट को साफ करते हैं और हमारे स्टूल को भी धरम बनाते हैं जिससे कि फ्रेश होते समय हमें ज़्यादा जोर नहीं लगाना पड़ता है और साथी ये हर तरह के इंफेक्शन को भी तेजी से खत्म करता है इसने उसके का इस्तमाल हमें सुबह और दिन के खाने के बाद ही करना है रात के खाने के बाद इसका इस्तमाल नहीं करना है इसके इलावा एक और आयुरवेदिक उपाई है जो हैमरोइड में बहुत ही फायदेमंद है वो है अभियरिस ये एक पिये जाने वाली आयुरवे तो इसे online भी खरिच सकते हैं अभ्यारिस्ट का इस्तिमाल पेट से जुड़े सभी तरह के रोगों के लिए किया जाता है और खासकर पाइल्स में ये बहुत ही जादा फायदेमंद होती है जात्यादी तेल के तरह ही अभ्यारिस्ट ये भी 15 से अधिक आहिरुवेदिक चड़ी बूटियों से मिलकर बना है पाइल्स में होने वाले अशेहनिय दर्द के लिए ये बहुत ही कारगर माना जाता है इसका इस्तमाल करने के लिए एक कप हलका गर्म पानी ले ले और उसमें दो से तीन चमच अभ्यारिस्ट मिला कर रोजाना सुबह शाम खाना खाने के एक घंटे बाद सेवन करें लगातार इसका इस्तमाल करते रहने से आप देखेंगे कि दिन प्रती दिन आपके दर्द में बहुत ही कमी हो जाएगी और पाइल्स के बिमारी में भी सुधार आता जाएगा अब ये रिस्ट का इस्तमाल एक बार में 15 से 20 एमिल सधिक नहीं करें और साथी गर्भा औरस्ता के दौरान इसका सेवन करना हानिकारक हो सकता है इसलिए प्रेगनेंट महिलाएं इसका सेवन बिल्कुल भी ना करें इसके लावा कुछ साधारन खाये जाने वाली चीजे होती है जो पाइल्स होने पर बहुत ही ज्यादा फाइदेमंद सिध्ध होती है इसके लिए मूली और करेले का रस भी बहुत ही उपयोगी होता है जिन लोगों को भी खूनी या बादी किसी भी प्रकार की बावसिर की समस्य है उन्हें एक हपते में तीन बार एक कप करेले का रस और एक कप मूली का रस जरूर पीना चाहिए ऐसा करने से इंफेक्शन तेजी से ठीक होता है और बुरे से बुरे दर्द में भी तुरंत राहत मिलती है इसके इलावाद फलों में नारियल पानी पपीता तरबूज बेल का फल और जामुद बहुत ही फायदेमन होता है बेल का फल पाइल्स में बहुत ही चमतकारी ओशेदी के तरह काम करता है जिन लोगों को भी बुरे से बुरा कब्च या ऐसीडिटी की समस्य है उन्हें हपते में तीन बार इसका सरवत या पौडर का इस्तमाल करना चाहिए इसके साथ ही रोजाना एक टाइम नारियल पानी पीने से भी बहुत ही फायदेमन होता है नारियल हमारे पेट को गरम होने से रोकता है पाइल्स के दौरान पेट में बड़ी जरा से भी गरमी अचानक या फिर फ्रेश होने के बाद होने वाले दर्द का कारण भी बन सकती ह ऐसे में रोजाना खाली पेट, आधा ग्लास, नारियल पानी पीना बहुत ही लाबकारी होता है इसके इलावा पेट को ठंडा रखने के लिए ताजा बना हुआ दही भी बहुत ही फाइदेमंद होता है रोजाना सुबय नास्ते में साधे या नमकीन दलिये या ओट्स के साथ दही का सेवन करने से शरीर में फाइबर की मात्रा भी बढ़ती है और पेट की गर्मी भी कंट्रोल में रहती है इसके लावज सर्चियों में पालक और कटहल बहुत ही जादा फाइदेमंद होती है क्योंकि इन दोनों में ही आईरन और फाइवर के मात्रा अधिक होती है जो की बावसित की बिमारी में बहुत ही महत्वपून भूमी का निभाती है शरीर में आईरन और फाइवर प्रचूर मात्रा में होने से हमें स्टूल पास यानि की मल विसरजित करने से किसी भी तरह की समस्या का सामना नहीं करना पड़ता और शरीर में आई कमजोरी भी तूर हो जाती है अगर आप रोजाना रोटी खाते हैं तो खाने में रोटी की मात्रा कम करके आप अपना आधा पे सीजनल फ्रूट से भर ले और साथी गेहू के आटे की जगा रोटी बनाते समय उसमें थोड़ी मात्रा में जौ का आटा भी मिक्स कर दे इसके अलावा पाइल सोने पर शरीर में पानी का कमी होना इस बिमारी को और बत्तर बना सकता है इसलिए दिन भर में ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिए लेकिन एक घंटे में 200 ml से ज़्यादा ना पिए पाइल सिया बावसित की बिमारी एक बहुत ही गंबीर और दर्दनाग बिमारी है इसलिए चाहे इसके शुरवाति स्टेज हो या फिर ये ठीक होने वाला हो बिना खान पान में परहेच किये या बिना सावधानी बरते इसे जड़ से खत्म करना और संभव है इसलिए खान पान में ज्यादा थीखा या मसालेदार भोजन जब तक आपके तकलीफ हो तब तक पूरी तरह से ही छोड़ दे और अगर आप थोड़ा सा थीखा पन चाहते हैं तो क केवल हरी मिर्च का ही सेवन करें लाल मिर्च का सेवन बिल्कुल भी ना करें लेकिन अगर आप अंजाने में कुछ तीखी या मसालेदार चीजें खा लेते हैं तो उसके बाद अपने पेट में होने वाली गर्मी को ठीक करने के लिए खीरे और पुदीने का जूस जरूर प होती ही है यह मस्य बड़ी हुई बादी फैट का ही एक रूप होता है इसलिए इस बिमारी में ऐसे चीजों का सेवन का ना जो कि हमारे शरीर में बादी और फैट की मात्रा को और अधिक बढ़ाए वो भी इस बिमारी को दो गुने जादा रफतार से बढ़ा सकता है चरबी पैदा करने वाली चीजे जैसे कि आलू चना चने की डाल बेसन और सोया बिन या उससे बनी हुई चीजों से जितना हो सके उतना ही दूर रहे क्योंकि यह सारी चीजे शरीर में पानी को सोकती है और कप्च होड़ने की संभावना को बढ़ाती है पाइल्स की बिमार पेट साप ना रहे तो इस बिमारी से बचना और संभव है इसलिए जितनी भी तली हुई चीजे या फिर पैकिंग में आने वाली चीजे जिनमें की प्रजेटिव की मात्रा जादा होती है ऐसी चीजों का कम से कम सेवन करे और बाहर का जंग फूट खाने की जगा घर पर ब बड़ा हुआ ब्लड प्रेसर ही इस बिमारी को और भी नासूर बना देता है इसलिए जो लोग भी धूम्र पानिया शराब का सेवन करते हैं और खाने में हमेशा नौन में ज्यादा खाते हैं ऐसे लोगों को इस बिमारी के दौरान इन सारी चीजों को पूरी तरब बंद क साहिए इसके लावा ज्यादा मीठा या खटा भी इस बिमारी को बढ़ा सकता है खासकर जो बाहर की बनी हुए मीठी चीजे जैसे कि आइस्क्रीम मिठाई या बेकरी आइटम्स इन सभी चीजों में रिफाइन सुगर की मात्रा ज्यादा होती है जो कि हमारे शरीर में पान काने और और गंभीर बनाने में सबसे मैदवपून भूमिका निभाती है इसलिए खटी चीजे जैसे कि कैरी और इमली या इनसे बनी हुई चीजे इस बिमारी की दोरान बंद करतें उमीद करते हूं दोस्तों कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमार हमारी चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले हम फिर मिलेंगे आपकी क्रॉब्लम हमारी सॉलिशन के साथ मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरे लूप चारों के साथ जिसे आप अपने परेशानी को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए फिट रहें हल आप तक पहुंच चके